स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रेसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही स्पेशल वेजिटेरियन डिश जो सबके घरों में बनती है और सभी को बहुत पसंद आती है, और वो है मेथी मलाई मटर। तो चलिए देखते हैं हमारी रेसिपी कैसे बनती है। गैस शुरू करते हैं। ये पैन में हमने लिया हुआ है एक कप पानी, उसमें डालेंगे दो कटे हुए प्याज, टू टू थ्री टेबलस्पून काजू, कटा हुआ अदरक और दो कटी हुई हरी मिर्चें। इसे हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। प्याज, काजू और हरी मिर्ची अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब हम इसे एक बोल में निकालते हैं। ये पानी हम फेंकेंगे नहीं, हम इसी सब्जी में यूज करेंगे। अब हम वेट करेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और हम इसे अच्छे से पीस लें। प्याज और काजू अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम मिक्सी में पीसते हैं। ये उसका बचा हुआ पानी है जो इसमें ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा मसाला अच्छे से पिस चुका है। अब हम इसे कढ़ाई में डालते हैं। डलेगा थोड़ा सा तेल। अब इसे कढ़ाई में डालेंगे। थोड़ा पानी और डाल के बाकी का मसाला भी इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो तीन मिनट के लिए। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसे बॉईल कर लिया है तो वो ऑलरेडी पका हुआ है। अब डालेंगे सूखे मसाले। नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची, जीरा पाउडर, सूखा धनिया, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्का सा पानी डालेंगे थोड़ा। अब डलेगा इसमें एक कटोरी भर के उबले हुए मटर।
इसे अच्छे से चला लेंगे। ये मैंने ली है एक गट्ठी मेथी, जिसे मैंने अच्छे से उबाल के और उसका पूरा पानी निकाल दिया है। थोड़ा सा पानी डाल दे ताकि ग्रेवी थोड़ी लूज हो जाए। अब डालेंगे धनिया पत्ता। लास्ट में जाएगी एक छोटी कटोरी क्रीम की। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लास्ट में जाएगा इसमें गरम मसाला। सब्जी को एक अच्छा उबाल आ चुका है। अब गैस बंद करते हैं। मेथी मटर मलाई एकदम तैयार है, हम इसे सर्व करते हैं। ये रहा मेथी मलाई मटर एकदम तैयार। इसे रोटी, पराठा या चावल किसी के साथ भी खाइए। इसे ज़रूर बनाइए और हमें लिख भेजिए कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। Till next time, good bye. ऐसे ही रिच रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब कीजिए स्वाद अनुसार।